हेलो ट्रेडर्स, इस वीडियो के जरिए हम बात करेंगे सारे स्टॉक्स के बारे में जिन स्टॉक्स में हम मंगलवार को intraday trading कर सकते हैं, मतलब 17 मई को हम intraday trading कर सकते हैं। इन सारे stock के ऊपर हम प्रेडिक्शन करने जाएंगे और इसके पीछे का लॉजिक और एनालिसिस हम डिटेल्स में कवर करेंगे और साथ में हम निफ्टी और Banknifty का इंपॉर्टेंट लेवल को भी यहाँ पर देखने जाएंगे। वैसे दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि पिछले तीन दिन से मैं वीडियो नहीं बना पाया था, मेरा घर में थोड़ा सा प्रोग्राम था तो इसलिए मैं वीडियोस नहीं बना पाया था, इसलिए मैं सॉरी, लेकिन कल से आपको वीडियो ज़रूर मिल जाएगा। तो देखिए 17 मई के लिए हमारा पहला intraday stock होगा डालमिया भारत शुगर। डालमिया भारत शुगर का stock को अगर दिखा जाए तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। देखिए यहाँ पर देखिए वो इन दोनों रेंज के बीच में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, ऊपर जा रहे हैं तो यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, ये अच्छा खासा रेजिस्टेंस लाइन है, मतलब यहाँ पर थ्री टाइम रेजिस्टेंस है। और नीचे के लाइन के देखिए तो अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है, यहाँ पर दो तीन बार सपोर्ट है। तो कल अगर मार्केट ए से ऊपर जाता है और इस रेजिस्टेंस लेवल, ये जो लेवल है इस लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो हम stock को बाय के लिए जा सकते हैं। वन फोर फोर वन पे stock को बाय करेंगे, टारगेट होगा वन फोर फोर एट, दूसरा target one four five five and one four three four पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। लेकिन अगर मार्केट अगर यहाँ से फिर रेजिस्टेंस लेके फॉल होता है तो हम इंतजार करना है कि सपोर्ट को ब्रेक करें। इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक होता है तो हम stock को शॉर्ट के लिए जा सकते हैं। वन फोर जीरो एट पे stock को सेल करेंगे, टारगेट होगा हमारा वन फोर जीरो वन, दूसरा target one three nine eight and one four one two पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। बात करते हैं दूसरा stock की, तो हमारा दूसरा intraday stock होगा डेल्टा कॉर्पोरेशन। डेल्टा कॉर्पोरेशन का stock को अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। इस stock में भी देखिए तो यहाँ पर भी ऊपर जा रहा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, देखिए one time, two time, three time resistance है और नीचे जा रहा है तो एक सपोर्ट लेवल यहाँ पर भी बनता हुआ नजर आ रहा है। ये होता है सपोर्ट, यह सपोर्ट और ये सपोर्ट, मतलब थ्री टाइम ऊपर रेजिस्टेंस और थ्री टाइम इस लाइन पे सपोर्ट है। तो कल अगर मार्केट ए से ऊपर जाता है और इस रेजिस्टेंस लेवल जो होता है इस लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो हम stock को बाय के लिए जाएंगे। टू थ्री टू पे stock को बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा टू थ्री फाइव, दूसरा target two three seven and two three zero पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। लेकिन अगर मार्केट फॉल होता है, इसी ऊपर जाता है मार्केट फॉल होता है तो हम इंतजार करने की सपोर्ट को ब्रेक करें। इस सपोर्ट लेवल अगर ब्रेक होता है, इसके नीचे जाता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे। टू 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 पे हम stock को सेल करेंगे, टारगेट होगा टू वन नाइन, दूसरा target two one eight and two two five पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। मंगलवार के लिए हमारा तीसरा इंटर stock होगा टीसीएस, मतलब टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। टीसीएस का stock को अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है और इस stock आपको जो है मंगलवार को एक बहुत ही अच्छा पोजीशन बनता हुआ नजर आएगा। तो इस stock को अगर देखा जाए ऊपर का जो लेवल है ये अच्छा खासा रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पर थ्री टाइम रेजिस्टेंस है और नीचे का लेवल देखें तो एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। तो देखिए कल हमें क्या करना है, अगर मार्केट इस ऊपर जाते हुए हम इंतजार करना है कि इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करें।
इस रेजिस्टेंस लाइन ब्रेक होता है, इसका ब्रेकआउट मिले तो हम stock को बाय के लिए जाएंगे। थ्री फोर थ्री थ्री पे stock को बाय करेंगे। टारगेट होगा हमारा थ्री फोर फाइव जीरो, दूसरा target three four five seven and three four two three पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। लेकिन अगर मार्केट फॉल होता है इसे तो हम इंतजार करने के नीचे जाए और इस सपोर्ट को ब्रेक करें। इस सपोर्ट लेवल का ब्रेकआउट मिल जाता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे। थ्री थ्री सिक्स फाइव पे stock को सेल करेंगे। टारगेट होगा थ्री थ्री फाइव जीरो, दूसरा target three three four six and three three seven five पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। बात करते हैं चौथा intraday stock है तो चौथा intraday stock होगा टाटा कम्युनिकेशन। टाटा कॉम का stock को अगर देखा जाए तो यहाँ पर फॉलिंग वेस्ट का पैटर्न आपको नजर आ रहा है, मतलब इन दोनों रेंज के बीच में यहाँ पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। ऊपर का जोन एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन यहाँ पर है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, यहाँ पर है, मतलब यहाँ पर फोर टाइम रेजिस्टेंस है। और नीचे के लाइन को देखें तो यहाँ पर एक सपोर्ट जोन है जिसमें आपको थ्री टाइम्स सपोर्ट नजर आ रहा है। तो कल अगर मार्केट यहीं से ऊपर जाता है तो रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होता है तो हम stock को बाय करेंगे। नाइन सेवन एट पे stock को बाय करेंगे, टारगेट होगा नाइन एट थ्री, दूसरा target nine eight six and nine seven five पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। लेकिन अगर मार्केट ऐसे फॉल होता है तो हम इंतजार करने के नीचे जाए और इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करें। इस सपोर्ट लेवल अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो हम stock को शॉर्ट के लिए जा सकता है। नाइन फाइव सेवन पे stock को शॉर्ट करेंगे, टारगेट होगा नाइन फाइव टू, दूसरा target nine five zero and nine six one पे होगा स्टॉप लॉस का पोजीशन। अगर हम निफ्टी की बात करते हैं तो निफ्टी यहाँ पर फिलहाल रिवर्स होने का एक तैयारी कर रहे हैं। अब देखेंगे निफ्टी जिस लेवल पे क्लोजिंग दी है, यहाँ पर तीन कैंडल बन चुके हैं, तीनों का जो लोअर लेवल है बिल्कुल सेम लेवल पे है, मतलब पंद्रह हज़ार सात सौ पचास का लेवल है इसका लोअर लेवल और तीनों कैंडल का लेवल है, मतलब निफ्टी यहाँ पर कंसोलिडेटेड होता हुआ नजर आ रहा है। और ये वही लेवल है जिस लेवल पे मार्च महीने में जब मार्केट क्रैश हो गया तो यहीं से वापिस रिवर्स हो गया था। तो मतलब कल जो है आपको निफ्टी यहाँ से रिवर्स होने का पूरा मौका आ सकता है। हो सकता है कि निफ्टी यहाँ पर रिवर्स हो, क्योंकि जो कंसोलिडेटेड लेवल है बिल्कुल लोअर लेवल बिल्कुल सेम पोजीशन में है, यानी पंद्रह हज़ार सात सौ बावन का लेवल। अगर ये टूटता है तो बहुत नीचे गिरेगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पर कंसोलिडेट हुआ है तो आप, आप मूवमेंट का एक इशारा यहाँ पर कर रहे हैं। अगर हम पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम भी यहाँ पर देखते हैं तो निफ्टी में बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। जो आखिरी कैंडल यहाँ पर देख गए हैं आप देखेंगे बहुत ही अच्छा कैंडल, क्योंकि एक ग्रीन कैंडल और फुल कैंडल के साथ क्लोजिंग दिए निफ्टी, मतलब कल आपको गैप अप मिलने का पूरा चांस यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर गैप अप आपको इस लेवल के ऊपर मिल जाता है, अब मैं आपको यहाँ पर आ, लेवल प्रेस करता हूँ, ये होता है लेवल सोलह हज़ार एक सौ तैंतीस का लेवल के अगर ऊपर मिल जाता है तो निफ्टी में आपको बहुत ही अच्छा तेज़ी देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यही कोई आपको ओपन हो जाता है सोलह हज़ार एक सौ तैंतीस का नीचे तो बैंक निफ्टी फिलहाल ऊपर जा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको सोलह हज़ार एक सौ का लेवल तक जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर कुछ टाइम स्पेंड जरूर करेगा, अगर ब्रेक करते हैं तो ऊपर जाएगा, लेकिन ब्रेक ना कर पाए तो निफ्टी आपको फिर से फॉल होता हुआ नजर आ सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि कल आपको गैप अप बड़ा सा मिले, यानी सोलह हज़ार एक सौ तैंतीस के ऊपर मिल जाए, इसका पूरा चांस यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
अगर हम बैंक निफ्टी की इंपॉर्टेंट लेवल के बारे में बात करें तो बैंक निफ्टी में फिलहाल जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल निकल कर आ रहा है वो आ रहा है तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास का लेवल। तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास का लेवल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए इस लेवल एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है अगर आप डे के टाइम फ्रेम पे देखते हैं, और इससे पहले एक सपोर्ट था। मतलब कल अगर बैंक निफ्टी ने तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास का लेवल को ब्रेक करते हैं, इस लेवल ब्रेक करते हैं तो बैंक निफ्टी में एक बहुत ही अच्छा तेज़ी आ सकती है ऊपर की तरफ। तो हो सकता है कि आपको यहाँ पर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपन हो। अगर गैप अप भी मिले तो हो सकता है सबसे पहले यहाँ पर स्पेंड कर कुछ टाइम, उसके बाद फिर तेज़ी देखने को मिले। लेकिन आपको जो है काल अगर तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास के ऊपर कभी भी जाता है तो बहुत ही अच्छा तेज़ी आपको मिलेगा बैंक निफ्टी में। लेकिन अगर ब्रेक ना कर पाए तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास तो फिर से फॉल हो सकता है बैंक निफ्टी।